जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube channel Atul Tech Bazaar में। दोस्तों दो डिवाइस हमारे पास में रिसेंटली लॉन्च हुई, Oppo Reno eight T device and Realme ten Pro device, जो कि कुछ समय पहले लॉन्च हुई थी। बैक साइड में दोनों ही डिवाइस में प्रीमियम डिज़ाइन आपको मिलता है। रेनो में आपको एक सौ आठ plus two plus two megapixel का कैमरा मिलता है, इसमें टू मेगापिक्सल का माइक्रो मिल जाता है और Realme ten Pro में एक सौ आठ प्लस टू मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है। डिस्प्ले के बारे में बात करें, ऑलमोस्ट सिक्स पॉइंट सेवन inches का सेम डिस्प्ले यहाँ पे मिलता है, लेकिन सबसे बड़ा डिफरेंस है Oppo Reno eight T में आपको कर्व डिस्प्ले मिलता है जो कि एमोलेड डिस्प्ले है, जबकि Realme ten Pro में आपको फ्लैट डिस्प्ले मिलता है जो कि F H D plus display है। यहाँ पे दोनों ही मोबाइल में आपको one twenty hertz refresh rate मिल जाता है और दोनों ही मोबाइल जो है एंड्रॉयड थर्टीन के साथ में आते हैं। ओप्पो में कलर ओएस थर्टीन मिलता है, Realme और four point zero ten Pro में मिल जाता है। यहाँ पे दोनों ही डिवाइस जो है साथ एक ही प्रोसेसर के साथ में आती है, S D six ninety five six N M processor, RAM expansion का सपोर्ट दोनों ही मोबाइल में मिल जाता है। एंड फ्रंट में थर्टी टू मेगापिक्सल का कैमरा एट टी में मिलता है, Realme ten Pro में सिक्सटीन मेगापिक्सल का कैमरा मिल जाता है। यहाँ पर दोस्तों हम फुल स्पीड टेस्ट करने वाले हैं। उससे पहले बता दूं कि दोनों ही डिवाइस में फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी मिलती है, सिक्सटी सेवन वाट की फास्ट चार्जिंग एट टी में मिलती है और Realme ten Pro में थर्टी थ्री वाट की फास्ट चार्जिंग मिलती है। चलिए देखते हैं स्पीड टेस्ट में कौन सी डिवाइस आगे निकलती है।
दोस्तों चैनल पर नए हो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जब भी ऐसे वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं।
ऑलमोस्ट हमारे सभी टेस्ट की तरह सबसे पहले हम यहाँ पे बूटिंग टेस्ट करने वाले हैं। दोनों ही डिवाइस को मैंने सेम टाइमिंग पे बूटिंग के लिए छोड़ दिया है। देखते हैं यहाँ पे कौन सा डिवाइस सबसे फास्ट बूट होता है। थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड मैंने किया है, फटाफट से रिजल्ट देख लेते हैं। दोनों में ही लोगो आ चुके हैं, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हो Realme ten Pro जो है ये सबसे पहले बूट हो चुका है।
तो भाई इस बूटिंग टेस्ट में Realme ten Pro बाजी मार जाता है। नेक्स्ट दोस्तों ऐप डाउनलोडिंग टेस्ट करने वाले हैं प्ले स्टोर से। इससे पहले दोस्तों मैं आपको दिखा दूं कि दोनों ही मोबाइल जो है same wifi Realme X seven से कनेक्टेड है। यहाँ पे एक छोटा सा गेम लिया है हमने, ट्वेल्व एम बी का अप्रॉक्सीमेटली ये जो गेम है। थोड़ा सा मैंने इसे यहाँ पे फास्ट फॉरवर्ड किया ताकि फटाफट से हमें स्कोर रिजल्ट पता चले। यहाँ पे देख सकते हो प्ले बटन सबसे पहले Realme ten Pro में मिली है, तो इस डाउनलोडिंग टेस्ट में Realme ten Pro winner हो जाता है। नेक्स्ट टेस्ट दोस्तों यहाँ पे हम डाउनलोडिंग अपलोडिंग स्पीड टेस्ट का करने वाले हैं। थोड़ा सा अगेन मैंने यहाँ पे फास्ट फॉरवर्ड किया है ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो सके। यहाँ पे आप देख सकते हो Oppo Reno जो eight T device है, इसमें downloading speed twelve M B P S और अपलोडिंग पॉइंट सेवनटीन। तो यहाँ पे क्लियरली जो विनर है Oppo Reno eight T हो जाता है। अगला टेस्ट दोस्तों यहाँ पे C P U throttling test हम करने वाले हैं, जिससे कि अगर आप मल्टीटास्किंग गेमिंग वगैरह कर रहे हैं तो सी पी यू को कितना स्ट्रगल थ्रोटलिंग करना पड़ता है ये पता चल जाता है। यहाँ पे मिनिमम फाइव मिनट लगते हैं। थोड़ा सा मैंने वीडियो को कट किया, थोड़ा सा यहाँ पे फास्ट फॉरवर्ड। फटाफट से हम यहाँ पे रिजल्ट देखते हैं। फाइव मिनट अप्रॉक्सीमेटली हो चुके हैं। आप देख सकते हो रेड और येलो लाइन आपको eight T में देखने को मिल रही है, जबकि यहाँ पे ऑलमोस्ट ग्रीन लाइन जो है आपको Realme ten Pro में मिलती है। दोनों में ही सेम प्रोसेसर है, बट आप स्कोर देख सकते हो seventy eight percent and ninety two percent. तो भाई यहाँ पे परफॉर्मेंस आपको काफ़ी बेस्ट मिलने वाला है Realme ten Pro device में। इस टेस्ट में Realme ten Pro winner होता है। अब दोस्तों यहाँ पे हम ऐप ओपनिंग टेस्ट करने वाले हैं। कुछ डेली यूजेस की ऐप हमने यहाँ पे सिलेक्ट की है और कुछ ऑनलाइन ऑफलाइन गेम, और सबसे हैवी गेम यहाँ पे आपने सिलेक्ट किया है पबजी, जैसे कि बी जी एम आई से बोल सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले इसी को ही ओपन करके देख लेते हैं, देखते हैं कि दोनों ही प्रोसेसर सेम ही है। देखते हैं कि मोबाइल कौन सा यहाँ पे सबसे पहले B G M I open करता है। देख सकते हो आप ऑलमोस्ट सेम टाइमिंग पे यहाँ पे दोनों ही मोबाइल ने इस गेम को सेम टाइमिंग पे ओपन किया है। नेक्स्ट दोस्तों हम एंटुटू बेंचमार्क स्कोर ऐप को ओपन करके देख लेते हैं कौन सा मोबाइल सबसे फास्ट ओपन करता है। थोड़ी सी टाइमिंग एक दो सेकंड्स पहले यहाँ पे एट्टी ने इसे ओपन किया है। एंटुटू बेंचमार्क स्कोर आप देख सकते हो अब फोर लाख दोनों में ही मिलता है, लेकिन यहाँ पे Realme ten Pro में आपको ज़्यादा एंटुटू बेंचमार्क स्कोर मिलता है। ऑलमोस्ट यहाँ पे परफॉर्मेंस सेम ही देखने को मिलेगा, पर थोड़ा सा यहाँ पे आपको टेन प्रो में अच्छा मिलेगा। नेक्स्ट दोस्तों टेम्पल रन गेम को ओपन करके देख लेते हैं कि कौन सा मोबाइल सबसे फास्टली इसे ओपन कर पाता है। यहाँ पे दोनों ही मोबाइल लगे हुए हैं, ऑलमोस्ट यहाँ पे मुझे ऐसा लगता है कि सेम ही टाइमिंग पे यहाँ पे ओपन होने वाले हैं। देखते हैं क्या स्कोर यहाँ पे मिलता है। यहाँ पे हल्का सा Realme ten Pro ने इसे पहले ओपन किया है। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पे कैंडी क्रश गेम को ओपन करके देख लेते हैं। यहाँ पे अगेन से Realme ten Pro ने इसे पहले ओपन करा है। नेक्स्ट दोस्तों कृष्णा गेम को ओपन करके देख लेते हैं। ये एक ऑफलाइन गेम है और थोड़ा सा यहाँ पे टाइमिंग लेता है। यहाँ पे सबसे पहले इससे एटी ने ओपन किया है, एटी ने अपना यहाँ पे खाता खोल चुका है। लूडो किंग गेम को ओपन करके देख लेते हैं जो कि ऑनलाइन खेला जाने वाला गेम है। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले अगेन से एटी ने इसे ओपन किया है। देख नेक्स्ट दोस्तों यूट्यूब को ओपन करके देख लेते हैं। आप इसी में ये वीडियो देख रहे हैं और चैनल अच्छा लग रहा हो तो सब्सक्राइब आप कर सकते हैं। देखते हैं कौन सा मोबाइल इसे फर्स्टली ओपन करता है। अगेन से दोस्तों यहाँ पे Realme ten Pro ने इससे पहले ओपन किया है। नेक्स्ट दोस्तों क्रोम ब्राउज़र को ओपन करके देख लेते हैं। यहाँ पे कौन सा मोबाइल सबसे फास्ट ओपन करता है। तो भाई स्लो मोशन में देखेंगे कि दोनों ही मोबाइल ने इसे सेम टाइमिंग पे ओपन किया है। नेक्स्ट दोस्तों फ्लिपकार्ट ऑनलाइन शॉपिंग ऐप को ओपन करके देख लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो अगेन से Realme ten Pro ने इसे पहले ओपन किया है। नेक्स्ट एक और ऑनलाइन शॉपिंग ऐप Amazon को ओपन करके देख लेते हैं कौन सा मोबाइल इसे फास्टली ओपन करता है। अगेन से Realme ten Pro ने इसे पहले ओपन किया है। तो ये तो दोस्तों ऐप ओपनिंग टेस्ट। अब रैम मैनेजमेंट चेक करते हैं अगेन से रीओपन करके।
तो ये था दोस्तों दोनों ही मोबाइल में फुल स्पीड कंपैरिजन टेस्ट। यहाँ पे दोस्तों आपने ऑलमोस्ट टेस्ट देखा होगा, जैसे कि booting test, app downloading, uploading test and यहाँ पे हमने ऐप ओपनिंग टेस्ट भी आपको दिखाया है। यहाँ पे मोस्टली जो टेस्ट है यहाँ पे Realme ten Pro जो है थोड़ा सा यहाँ पे आगे है एट टी से। ऑलमोस्ट यहाँ पे ओ एस का थोड़ा सा डिफरेंस हो सकता है, लेकिन यहाँ पे प्रोसेसर आपको दोनों में ही सेम मिलता है, S D six ninety five six N M processor. तो ऑलमोस्ट दोस्तों यहाँ पे बोल सकते हैं कि स्पीड टेस्ट में टेन प्रो थोड़ा सा यहाँ पे आगे है, उन्नीस बीस का यहाँ पे डिफरेंस है। लेकिन यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना होगा डिवाइस। यहाँ पे टेन प्रो जो है वो सेवनटीन एटीन के के आसपास इसका बेस वेरिएंट आता है, जबकि Oppo Reno eight T का बेस वेरिएंट जो है वो थर्टी के के आसपास आता है। तो यहाँ पे दोनों ही डिवाइस जो है काफ़ी अच्छी कैपेबल डिवाइस है, लेकिन सबसे बड़ा डिफरेंस यहाँ पे डिस्प्ले के अंदर आता है। कर्व डिस्प्ले, एमोलेड डिस्प्ले आपको एट टी में मिलता है, जबकि F H D plus flat display मिलता है आपको Realme ten Pro में। और ये दोनों ही डिवाइस दोस्तों काफ़ी अच्छी डिवाइस है, प्रीमियम क्वालिटी की डिवाइस है। एंड आप दोस्तों अगर बुरहानपुर एम पी के आसपास रहते हो और आपको ये डिवाइस परचेस करनी है तो प्रणव एंटरप्राइजेस रूपाली कलेक्शन में जो मोबाइल है ऑनलाइन से कम दाम में अवेलेबल है। कोई डिवाइस के रिगार्डिंग आपके कोई डाउट क्वेश्चन है आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए बोलते रहिए वंदे मातरम।